सुपर्भाद चात्रों मैं आपकी हिंदी के अध्यापी का आज आप सभी को कक्छा नौ के अध्या एक की कहानी पढ़ाने जारे हैं जिसका नाम है दो बैलो की कथा दो बैलो कथा के लेखक मुंसी प्रेम चंद्र जी हैं जो की बहुत बड़े उपन्यासकार और कहानीकार थे अब आईए पाठ का परिचेव जानते हैं पाठ के आधार पर हम इसके बारे में जानते हैं कि इस कहाने के माध्यम से मुंसी प्रेम चंद्र जी हमें क्या बताना चाते हैं तो पाट के आधार पर दो बैलो की कहानी है, इसके माध्यम से किसान और पस्वो के आपसी भौनात्मक रिष्टों का जीवानत और सजी चितरन प्रस्तुत किया गया है। सभी का जन्सी ददिकार है और यह मनुष्य स्यों एवंपस्वो दोनों को प्रिय है। इसको प्राप्त करने के लिए बार बार संघर्ष करना पड़ता है। लेखक ने दो बैलो की कथा के माध्यम से लोगों का तातकालिक परिवेश में चल रहे हैं सोतंतरता आंदोलन में भ कथा प्रम्प्रा का उपियोग और विकास किया है। अब आईए इस पाठ के आधार पर हम लोग जाने कि इस पाठ के आधार तर कभी हमें लेखक हमें क्या बताना चाहते हैं। तो प्रेम्चंद की परसिदिकानी दो बैलों की कथा के मुख्य पात्रे जानते हैं कि कौन-कौन थे इसके मुख्य पात्रे हैं जो हैं वो हीरा और मोती हैं जो की दो बैल हैं वे सीधे साधे और भोले भाले भारतियों के प्रतीक हैं जो दयालू है, प्रोपकारी है, नहनती है और साथ ही साथ अत्याचार को सहन करने वाले भी हैं। अब आईए आगे इस कहानी के माध्यम से हम लोग जाने कि इसमें क्या है। सबसे बुद्धी हीन जानवर गधा को माना जाता जो कि सुख दुख हानी लाग यानि सभी प्रिस्तिती में एक समाम रहता है। पिर भी लेखक ने उन्हें उने हैं इस्प्राविर्ती के कारण रिस्यमेनी की स्रेनी में रखा क्यूंकि रिस्यमेनी यह कैस सबैकती हैं जो हरेख सुख दुख को साथे वए अपने कारिय में लगे रहते हैं। गदे से कुछ कम सीधा प्रानी है बैल क्यूंकि वो कभी-कभी अड़ जाने के कारण अपने कामों को करने से इंकार कर देता है जिसके कारण उसका कुछ अलग अस्थान है जूरी काची के पास बैलों की एक जोड़ी थी जान दोनों पच्छाई जाती के सुन्दर, सुडोल और मेहनती बैल थे साथ साथ रहते हुए उनको अपने मालिक से प्रेम हो गया वह आपस में गहरी मित्रता हो गई वे आखों ही आखों में एक दूसरे की बात को समझ लेते थे हीरा सहंसील तथा धैरेवान था मोती बहुत जल्दी ही गुस्ये में आ जाता था किसी कारण वस जूरी को बैलों को अपने ससुराल भेजना पड़ा बैलों ने समझा कि मालिक ने उन्हें बेज दिया जूरी का साला गया आगे धकेला तो वे पीछे रहने लगें संध्या के समय वे जूरी के साले के यहां पहुँचे तो पहुँच तो गयें पर उन्हों बेगानापन सताने लगा और उन्होंने चारे में मूँ तक न डाला रात को आखों ही आखों में बाते कर दोनों बैलों बैल जूरी के साले गया के घर से भागें तो सीधा जूरी के यहां आकर रुखे जूरी ने प्यार किया सहलाया लेकिन मालकिन नमक हराम कहकर और खाने के लिए सुखा चारा डाल दिया जूरी ने नौकर से खली डालने को कहा पर नौकर मालकिन के डर से ऐसा ना कर सकें हीरा मोती के वापस जूरी की ससुराल भेज दिया गया ऐसा अपमान पहले कभी न हुआ था जूरी के साले ने मोटी रसी में बांध नाक पर डंडे बरसाएं पर वे हल में जुतने को तयार ना हो भाग खड़े हुएं गले में मोटी रसी होने के कारण वो जल्दी ही पकड सुखा चारा मिलने पर उन्होंने उसमें मूह न डाला पर संध्या होने संध्या में बहुरे की छोटी बच्ची उन्हें एक एक रोटी खिला गई इस प्यार से दोनों की आत्मा त्रिप्त हो जाती है सौतेली मा से पिडित इस बच्ची को देख मोती का दिल हुआ कि भोरो की पत्नी को उठाकर पटक दे लेकिन हीरा ने उसे औरत जात्पत सिंग न चलान ने संबंधित निती की बात कहकर मना कर दिया क्योंकि जो भोरो की लड़की थी उसकी सौतेली मा थी जो उसे मारती पिडिती थी यह देखकर उन लोगों को उस पर अफसोस आता है रात को जब रसी चबाकर भागने की योजना बना रहे थे तभी भोरो की बेटी आकर रसी खोल जाती है वे बच्ची के इसने के कारण पहले न भागे पर बच्ची सोर मचाने लगी फूफा वाले बैल भागे जा रहे हैं दादा भागो तग वे दोनों भाग खड़े होते हैं अग्रहाची उन दोनों बैलों को खोलने के बादué जिते हैं भागते भागते दोनों रास्ता भटक जाते हैं कौन पार करतेakukan किनूआ खेट में गुश जाते खुब मक vet खाते हैं और मस्ती में जुमने लगें पैट भरा होने पर कुछ समझ नहीं आता है, उन्हें अचानक सामने से सान आता देख, पहले तो वह घबरा गए, फिर मिलकर उस पर वार किया, एक आगे से भिरता तो दुसरा पेट में सिंग मारता, सान को दो तरफा लडाई का अभ्यास ना था, इसलिए वह खड़ा हो जाता, क्य वहां से भाग खड़ा होता है, सान को हराकर नसे में चूरवे सामने मटर के खेत में फिर से घुसे ही थे कि मालिक आ गया, हीरा भाग सकता था, लेकिन मोती के खाती रुआ भी पकड़ा गया, लठैतो ने पकड़ा और काजी होस में कैद कर दिया, दोनों मित्रों को जीवन में पहली बार ऐसा सभी का पड़ा कि सारा दिन बीद गया और खाने को एक दिन का भी ना मिला, समझ में ही ना आता था कि वह कैसे स्वामी है, इससे तो गया फिर भी अच्छा था, यहां कई बैसे थी, कई बकरिया थी, कई जानवरे थें, जो मु अहसास हुआ कि दिवार कच्ची है, थोड़ी मेहना से तूट जाएगी, इसलिए हीरा ने सिंग मारे, चौकिदार ने देख लिया, हीरा को मोटी रसी में बान दिया, मोटी ने समझाया कि इस तरह करने से तो बहुत मार पड़ेगी, लेकिन हीरा का कहना था कि इस तरह से हम भाग जाओ, लेकिन इन मोटी हीरा को छोड़ कर कैसे जाता, उसने दोस्ती की खातिर वहीं रहना बेहतर समझा, सुबा काजी होस में रखवाली, खलवली मच गई, दोनों की पिटाई ही और उन्हें मोटी रसी में बान दिया गया एक सब्ता तक दोनों वहां बंदे पड़े रहें, किसी ने चारे का एक तिनका तक भी न डाला हैं, एक बर पानी दिया जाता था, यही उनका आधार था, दोनों इतने कमजोर हो गये थे कि उठने तक नहीं जाता था, ठठरिया निकल आई थी, हड़ी हड़ी उनकी दिखा देने लगी थी, एक दिन वे दोनों एक दड़ियल कसाई के हाथों बेज दिये गए, रास्ते में उन्हें गाय भैसों का जुन परसंता से कुता दिखाई दिखाई दिया वह, सोचने लगे कि अपने दो साथियों को कसाई के हाथों में देखकर भी उन्हें दुख नहीं कितने स्वार थी हैं, दड़ियल के साथ जाते समय हीरा मोतिक की रफ्तार रास्ता जाना पहचाना लगावे, तेजी से भागे और जूरी के घर अपने पुराने धान पर जा खड़े हुए, जूरी ने उन्हें प्यार से गले लगाया, वे भी जूरी का हाँ चाटने लगे, पीछे से आकर दड़ियल ने बैल की रसी पकड़ ली, पर मोति ने ऐसा सिंग चलाया की दड़ियल सिर पर पौन रखकर भागा, जूरी ने प्यार से नादों में खली चोकर दानायम भूसा भर दिया, दोनों मित्र परसंता ही परसंता से इत्मिनान हो गए और वो चारा खा पाने लगे, गौँ भर में दोनों की खुब परसंता हुई मालकिन ने भी आकर उन दोनों को प्यार के और प्यार से माथा चुमा, इस परकार ये कहानी यहीं पर समाथ होती है, उमीद करती हूँ कि आप सभी को हीरो और मोति द्वारा हमारे स्वतंतरता से नानियों की किये संघर्षों के बारे में समझ में आया होगा और ये भी आप लोगों ने समझा होगा कि हमें किस तरह से अपने संघर्ष के द्वारा अपने मारिक को प्राप्त कर सकते हैं, धन्यवाद